Hello guys, welcome back to our channel The Study Tech. So today we're all going to discuss about the things which is related to the one of the most important things which is had happened in the Ladakh region. Okay, so अभी हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। उससे पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप वीडियोस में नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके, इससे हमें मोटिवेटेड मोटिवेशन मिलती है ताकि हम और भी वीडियोज़ को लेकर आते रहें। So do like, share and subscribe my video. So let's start the video. Watch, see, uh, one of the news was uh, came in yesterday on news एक आया था, that is uh, the India deployed howitzer regiment in Ladakh can hit target 50 kilometers away. Okay, जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये क्या हो रहा है, ये एक्चुअली uh, ये disputes between India and China बहुत सारे टाइम से, बहुत से टाइम से पहले से ही ये चलता आ रहा है। सो, ये एक बोलते हैं ना कि अभी आ, कि जैसे कि हम मान लीजिए कि सपोज़ अगर ये जैसे कि इन्होंने पेंगोंग त्सो लेक पे अभी डिसएंगेजमेंट किया, तो एक पूरी तरह से डिसएंगेजमेंट नहीं किया है। क्यों? क्योंकि अभी भी वहाँ कुछ मूवमेंट्स, उस रीजन्स में कुछ मूवमेंट्स इस तरह से दिख रही हैं, ताकि जैसे अभी देखिए इंडियन आर्मी ने कुछ जिस रेजिमेंट को वहाँ पर डिप्लॉय किया है, कुछ तो रीजन्स होगा, कुछ तो मूवमेंट्स दिख रही होंगी ना वहाँ पर, that's why उस रीजन में आ, क्या हुआ है, डिप्लॉय हुए इंडियन आर्मी के जवान, ठीक है। और वहाँ पर एक हॉवित्जर रेजिमेंट अभी लद्दाख में ये क्या हुए, डिप्लॉय हुए, they can hit the target up to fifty kilometres away from their base. Okay, जहाँ पर वो डिप्लॉय हुए ना, वहाँ से वो फिफ्टी किलोमीटर अवे तक वो अपने टारगेट को हिट कर सकते हैं। और ये न्यूज़ कल के न्यूज़पेपर में, हर न्यूज़पेपर में it was, मतलब कि वो हर जगह दिया हुआ, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये एन डी टी वी का है, ठीक है, एन डी टी वी का यहाँ पर आप देख सकते हैं, the economics time का है, the Hindustan the Hindustan times का है। ओके, यहाँ पर भी आप देखिए Indian army deploy K nine Vajra howitzer regiment in Ladakh forward area amidst Indian Chinese stand off. Okay, K nine Vajra को आप डिप्लॉय कर दिया वहाँ पर हॉवित्जर रेजिमेंट के साथ इन लद्दाख रीजन। लद्दाख के जो फॉरवर्ड एरियाज़ है ना, जहाँ पर मूवमेंट सीन हुई है, वहाँ पर जहाँ पर अभी तक स्टैंड ऑफ चल रही है, ठीक है, वहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, डिप्लॉय कर दिया है, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए हिंदुस्तान टाइम्स में भी वही लिखा हुआ है, Indian army deployed K K nine Vajra howitzer regiment along with L O C. Okay, तो इस टाइप के कुछ सिचुएशंस वहाँ पर बन रहे हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास, ठीक है। तो आप देखिएगा कि देखिए ये रहा K9 Vajra. ओके, आप देखिए इसकी मतलब बैरल इसके आप देख सकते हैं कैनन कितनी हाई है, मतलब कि जिस तरह दिखने में ये हैवी है ना, जिस तरह दिखने में ये हैवी है, इसका काम भी उतना ही सटीक है, उतना ही क्लियर्ड है, क्लियर्ड कंसेप्ट का ये काम करता है। ये कारगर है फिफ्टी किलोमीटर रेंज के, जहाँ पर ये बेस कैंप है वहाँ से 50 किलोमीटर रेंज को आ, मतलब कि डिस्ट्रॉय करने में ये क्या है, कारगर है। चलिए कुछ मैप्स के क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, मैप्स पे देखते हैं कि क्या है एक्चुअली। देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा, यहाँ पर आपको लद्दाख दिख जाएगा। तो इसके जो फॉरवर्ड एरियाज हैं ये है एल एस के लाइन्स, ये L S S line of actual control. उससे जो ये लाइन्स है ना, ये जिसके अंडर में ये आपको जो मिट्टी कलर का दिख रहा है, ये क्या है ना, ये चाइना बोलता है कि ये क्लेम करता है कि ये उनका रीजन है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर एक लाइन बन गई है L S C, that is line of actual control. Okay, यहाँ पर बहुत सारे पेट्रोलिंग पॉइंट्स है। यहाँ पर आपको काराकोरम पास दिख जाएगा, पेंगोंगसो लेक दिख जाएगा आपको, हॉट स्प्रिंग दिख जाएगा, गोगरा दिख जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे, तो यहाँ पर जो लद्दाख के जो फॉरवर्ड्स रीजन है, यहाँ इस इस रीजन के आसपास, ठीक है, यहाँ पर उन्होंने क्या कर दिया है, यहाँ पर उन्होंने K9 Vajra के साथ हॉइटजर रेजिमेंट को डिप्लॉय कर दिया है, ठीक है। सो आपको अभी मैं, मैं आशा करता हूँ कि आपको मैप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो move on to the K9 Vajra है क्या एक्चुअली, हम लोग देखते हैं। See in the picture, this is the K9 Vajra. It's a very heavy self propelled artillery and it's very effective weapon for action in the plain of Ladakh, ठीक है। सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी है ये, और ये वेरी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा कारगर वेपन है for the action in Ladakh, ठीक है। जैसे लद्दाख की जो सरजमीन है ना, एकदम प्लेन है, ठीक है, प्लेन सरजमीन पे इसके जो एक्शन है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव उस टाइप का वेपन है, ठीक है। It has 155 metre cannon, इसका जो कैनॉन है ना, ये 155 मीटर का कैनॉन है इसका, which range from 18 kilometre to 52 kilometre. और जब ये फायर करेगा, जब ये फायर करेगा ना, इसकी जो रेंज होगी और ये जो जहाँ तक एरिया, जिस एरिया तक हिट कर सकता है वो क्या होगा, eighty, eighteen point eighteen to fifty two, fifty two kilometre maximum है और मिनिमम क्या है, 18 kilometre. Okay, it tracks like a tank so that can move any kind of ground. इसका जो ट्रैक है ना, इसका जो ये ट्रैक्स है ना, एक ट्रैक इसके टैंक्स के टाइप का है, ठीक है। अगर ये इस टाइप का इसलिए बना हुआ है ना, इस टाइप की बनावट इसकी इसलिए दी गई है तो क्योंकि ये सो मतलब इसलिए दी हुई है कि ये किसी भी सरजमी पे, किसी भी ज़मीन पे ना ये ग्राउंड सक्षम है चलने में, ठीक है। इट्स मतलब इसके अंदर पावरफुल इंजन्स है और वो पावरफुल इंजन्स क्या करती है, इसको प्रोवाइड करती है 67 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड, ठीक है। इसकी जो स्पीड कैपेसिटी है ना, आप देखेंगे ना, मतलब कि you will be shocked कि इसकी speed capacity approximately 70 kilometre per hours की स्पीड अप्रॉक्स ले लीजिए आप इसको, ठीक है। 70 किलोमीटर्स एक टैंक्स अगर मूव करेगा तो it's very much, आपको पता है कि वो आगे क्या कर सकता है, वो तबाही मचा सकता है, ठीक है। सो, चलिए हम आपको कुछ वीडियो दिखाते हैं मूवमेंट्स रिगार्डिंग this tank, ठीक है। सो, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको इन्फॉर्मेशन बहुत सारी इसमें मिलने वाली है। So let's move on to the video.
सो गाइज, वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा टैंक की क्या स्पेशलिटीज़ है, क्या किस तरीके से वो चलता है, मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से उसको क्या कर दिया गया है, उसको इनिशिएट लेकर उसको बनाया गया है, डेवलप किया गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बताया काराकोरम पास यहाँ पर, ये देखिए मैप में, ये देखिए ये, ये जो लाइन है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको एल ए सी बताया जाता है, ठीक है। ये देखिए पेट्रोलिंग पॉइंट आपको यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ गलवान वैली, आप पिछले साल गलवान वैली का डिस्प्यूट्स कोई भूल नहीं सकता, क्योंकि वहाँ पर हमारे बीस से पच्चीस सोल्जर्स की आ, मतलब कि डेथ हो गई थी। सो ये कोई भूल नहीं सकता है, ठीक है, तो आप जान सकते हैं। एंड पेंगोंगसो लेक अभी न्यूज़ में था recently, Pangong Tso Lake was in news because disengagement has been seen over there but not proper, okay. अभी तक पूरा डिसएंगेजमेंट वहाँ से हुआ नहीं है, ठीक है। अभी भी यहाँ पर मूवमेंट के आसपास दिखने के चांसेस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया और चाइना के बीच में, चलिए मैं, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, ठीक है, अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि इंडिया और चाइना के बीच में, ठीक है, इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट हमेशा क्यों देखने को मिलता है? प्लीज़ गाइज आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताइएगा। बॉर्डर तो इंटरनेशनल बॉर्डर तो सबके पास है, ठीक है, लेकिन इंडिया और चाइना के पास ये डिस्प्यूट्स क्यों देखने को मिलता है, ठीक है। प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करके बताइएगा। मैं वीडियोस के लास्ट में आपको बताऊंगा इसका आंसर एक्चुअली है क्या, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर देखिए मई दस को अटैक हुआ, ट्वेंटी वन मई को अटैक हुआ, ट्वेंटी फोर मई को अटैक हुआ, पंद्रह मई को अटैक हुआ था, ठीक है। तो पंद्रह जून को अप्रैल, मतलब कि बहुत सारे मतलब बहुत सारे टाइम से ही क्या हो रहा है कि अटैक्स वगैरह होते जा रहे हैं। तो उस टाइप का सिचुएशन वहाँ क्रिएट हो गया है कि अभी यहाँ पर अटैक्स होने के चांसेस बन सकते हैं। सो जो आर्मी चीफ है हमारे, उन्होंने बताया है कि कि हम पहले से ही रेडी है, ठीक है, इस चीज़ के लिए हम पहले से ही रेडी है। आप यहाँ पर देखिए, जो आपको यहाँ पर उस मैप में नहीं दिख रहा था, जितने सारे रेंजेस से जितने सारी पोस्टें थी सारे यहाँ पर आपको दिख जाएगी। जैसे कि ये आप, आपका पड़ गया, ये आपका पड़ गया रीजन स्काई चिन का, ठीक है। ये जो है ना, ये आपको बताते हैं काराकोरम पास है, ठीक है, ये सबसे ऊंची चोटी पे है, ये अठारह हज़ार एक सौ छिहत्तर फीट की ऊंचाई पे है, ठीक है। उसके बाद आप देख लीजिएगा तो दौलत बैंड ओल्डी बचेगा, वाई जंक्शन मिल जाएगा आपको, गलवान वैली मिल जाएगा आपको, ठीक है, गोगरा मिल जाएगा आपको, ओके। सो और अभी आपको यहाँ पर पैंगोंग सो लेक मिल जाएगा आपको, ओके। इसका नॉर्थ बैंक है, ये है साउथ बैंक, ये है, ये है साउथ बैंक इसका, ठीक है। तो इस सारे जो ये रीजन्स है ना, जो ये पॉइंट वाले, तो यहाँ पर सबका पेट्रोलिंग पॉइंट है, ठीक है। ये सब यहाँ पर पेट्रोलिंग पॉइंट्स है, यहाँ पर ही ज़्यादातर डिस्प्यूट्स हमें देखने को मिलते हैं। और ये जो लाइन है ना, ये, ये, ये वाली लाइन, ये वाली, हाँ ये वाली लाइन, ठीक है, ये रीजन क्लेम करता है कि ये हमारा रीजन है। चाइना इसको क्लेम करता है कि ये हमारे रीजन के अंदर आता है, इधर से जो एरिया इस साइड है, ठीक है, बताते हैं कि ये हमारे रेंज इधर में आता है, हमारे रीजन के अंदर में आता है, ठीक है। तो इस टाइप का कुछ वहाँ पर बना हुआ है, माहौल बना हुआ है, ठीक है। सो यहाँ भी कुछ आप इसकी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये पिक्चर, पिक्चर हो जाती है, ठीक है। आप इसको पॉज करके एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके भी एक ले लीजिए। आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं, आप बहुत अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन करके दिया हुआ है, ठीक है। ये आपको हर एक पॉइंट्स यहाँ पर मिल जाएंगे, क्या क्या पॉइंट्स है यहाँ पर, ठीक है। हॉट स्प्रिंग आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम कुछ देखते हैं ऑल अबाउट the कि ये न्यूज़ में क्यों है, यहाँ इसका क्या एक्चुअली फीचर्स है, ठीक है, इसके बारे में हम देखते हैं। Indian Army has deployed K9 Vajra self propelled howitzer regiment in the forward areas of Ladakh sector along with the line of control with China. Indian Army ने first K9 Vajra self propelled howitzer regiment को फॉरवर्ड एरिया में Ladakh line of actual control के रीजन के लद्दाख सेक्टर में उसको क्या कर दिया, डिप्लॉय कर दिया है। The self propelled gun can strike enemy target at around 50 kilometres. Around 50 kilometre से मैक्सिमम मैंने आपको बताया 52 किलोमीटर से। So please guys remember it कि मैक्सिमम कितने हिट कर सकता है, 50 किलोमीटर तक। This gun can works in high altitude areas, field areas were extremely successful. जब इसकी टेस्टिंग हुई थी ना गाइस, तो ये high altitude areas, field areas, जितने भी फील्ड एरियाज हैं, ठीक है, हाई अल्टीट्यूड एरियाज हैं, even in the field of Rajasthan and Gujarat also they work very easily और very successfully. Okay, we have now added to the entire regiment that this would be really helpful. मतलब कि जो वहाँ पर जो ये आया हुआ है ना in Indian Army, it's a very helpful for Indian Army to have such type of weapon, such type of mass type of destruction weapon. Okay, Army Chief General M M Naravane quoted by saying that news agency ANI performance of K9 Vajra self-propelled artillery. उन्होंने जब ये एक्चुअली ट्रायल चल रहा था तो उन्होंने ANI news agencies को इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बताया। India and China has been involving a border stand off since May last year. ठीक है, बॉर्डर स्टैंड ऑफ तो इंडिया और चाइना हो, ठीक है, और इंडिया और पाकिस्तान हो, स्टैंड ऑफ बहुत सा सालों से चल रहा है, लेकिन इंडिया और चाइना के बीच में जो बॉर्डर स्टैंड ऑफ है लास्ट मई, लास्ट ईयर मई से चल रहा है, ठीक है। Following a violent clash in Pangong Lake, ठीक है, पेंगोंग लेक जो एरियाज था ना वहाँ पर जो डिस्प्यूट हुई उसके बाद से स्टैंड ऑफ जारी है, कंटिन्यू अभी तक है। Both the side gradually enhance their deployment by rushing in ten thousand of the soldier as well as ठीक है, बहुत सारे जो दोनों तरफ से जो सोल्जर्स है, Chinese soldier as well as Indian soldiers, okay, they have deployed many and many thousands of soldiers, like ten thousands of soldiers with heavy weaponries, okay, बहुत सारे वेपन्स के साथ वो वहाँ पर लैस है, ओके, और वहाँ पर डिप्लॉयड है, ठीक है। तो आपको मैंने बता दिया, ठीक है। यहाँ पर एक एरिया है that is Shaksgam valley, एक इंपॉर्टेंट एरिया है which is gifted by Pakistan to China. China को ये एरिया गिफ्टेड कर दिया गया था इन 1963, ओके। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये करके ये बताइएगा कि ये चाइना को गिफ्ट में क्यों दे दिया गया था, जबकि ये एरिया है which is in India. तो चाइना पर, ये पाकिस्तान पे ये हक क्या बनता है कि आप इसको गिफ्ट में दे दीजिए चाइना, ठीक है। आप इसको कमेंट सेक्शन में बताइएगा प्लीज़, ठीक है। So moving on to the next uh, uh, of the features of that, the Chinese have deployed a considerable numbers of across, ठीक है, and for the right in Eastern Command. Definitely there has been an increase in the deployment in the forward areas, which remains a matter of concern for us, said Army Chief. Okay, तो जो चाइनीज़ की तरफ से जो डिप्लॉयमेंट जो है, डिप्लॉयमेंट है जो वहाँ के जो चाइनीज़ सोल्जर्स की, वो क्या हुई, बढ़ती जा रही है, ठीक है। वो उनके जो नंबर्स है ना वो बढ़ते जा रहे हैं in the eastern, eastern Ladakh और नॉर्दर्न फ्रंट में। सो वहाँ पर जो डिप्लॉयमेंट बढ़ने के कारण जो फॉरवर्ड एरियाज़ में जो डिप्लॉयमेंट्स बढ़ रही है ना, सो वो एक मैटर है कंसर्न का, ये हमारे आर्मी चीफ ने बताया। India to made a counter deployment to counter threat set, ठीक है। इंडिया भी इस काउंटर, मतलब कि पहले से ही काउंटर डिप्लॉयमेंट कर रहा है ताकि ये काउंटर, अगर कोई इस तरफ का काउंटर्स, अगर थ्रेट्स आए किसी चीज़ के लेके, किसी चीज़ को लेकर अगर कोई थ्रेट्स होती है तो ये इसको काउंटर करने में सक्षम रहेंगे या सक्सेसफुल रहेंगे, ठीक है। We are regularly monitoring all the movements based on the inputs we are get, we get. We are also carrying the mass deployments both in the infrastructure as well as in terms of troops as well needed to counter any threats. At the moments we are, we are, uh, well poised to, okay, we are well poised to To meet any eventually he added. Okay, so इन्होंने बताया, हमारे army chief general M M Naravane ji ने बताया कि हम हर मूवमेंट को मॉनिटर कर रहे हैं और we will come with will come with the main and main, मतलब कि हम अपने बहुत सारी अच्छी जो मशीनरीज है ना, जो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है इन द फील्ड ऑफ, क्या बैटल, बैटल फील्ड में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, उसके साथ हम आते रहेंगे which much more troops, troops के ट्रूप्स भी उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व रहेंगे ताकि जो भी अगले थ्रेट्स आएगी ना उसको हम काउंटर कर सकते हैं और प्री प्लान रह सकें। ठीक है, तो ये कहना है हमारे जनरल एम एम नरवाने जी का, उन्होंने इस, इस प्रेस में बताया। ठीक है, earlier this week the ministry of external affairs spokesperson Arindam Bagchi said China's continue to deploy a large number of troops and armaments in the border areas. ठीक है, ministry of external affairs spokesperson Arindam Bagchi ने बताया चाइना, चाइना क्या कर रहा है, uh, उसके जो ट्रूप्स हैं ना वो बहुत सारे लार्ज नंबर्स में वहाँ डिप्लॉय हो रहे हैं एंड विथ विद आर्मामेंट्स के साथ in the border areas. K nine Vajra is the indigenous version of the basic K nine Thunder from the South Korea. ठीक है, इट्स इंडिजनाइज वर्जन, इसका किसका, के नाइन थंडर का इंडिजनाइज वर्जन है K nine Vajra from South Korea. They are manufactured by the Mumbai based firm L N T. L N T आपको पता होगा, लार्सन एंड टर्बो। ठीक है, Turbo is a partnership with South Korean firm, South Korean के साथ इसका क्या है, पार्टनरशिप चल रहा है। Okay, the China, China and India, China and India borders covers approximately कितना, तीन हज़ार चार सौ eighty eight kilometre long on L A C. India और चाइना का जो बॉर्डर है ना, आपको क्या करता है, डिस्प्यूट जितने भी बॉर्डर्स हैं वो लगभग उसकी जो रेंज है ना वो तीन हज़ार चार सौ एटी एट किलोमीटर के आसपास है। Chinese claim Arunachal Pradesh as a part of southern Tibet which is which is while India contested. Okay, China ये, ये मतलब चाइना हर रीजन को बताता है कि वो मेरे रीजन्स में, जैसे चाइना अभी अरुणाचल प्रदेश को ही बताता है कि वो साउदर्न तिब्बत में आता है, लेकिन इंडिया उसको क्या करता है, कंटेस्ट करता है। ठीक है, सो उसके बोलने से, हर चीज़ बोलने से वो चीज़ हो नहीं जाएगा। ठीक है, क्योंकि अभी वो क्या है ना कि अभी मैं आपसे जो क्वेश्चन पूछा था ना कि इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट हमेशा ज़्यादा ही क्यों होता है, तो मैं आपको उसका आंसर बताता हूँ। इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट क्यों होता है, बिकॉज वहाँ पर कोई डिमार्केशन की लाइन ही नहीं है। There is no demarcation line between India and China. So that's why the border disputes has been uh, regularly increase and increase day by day. Okay, so ये मेन रीजन है कि कोई डिमार्केशन ना होने की वजह से ही वो क्या बोलते हैं कि uh, बहुत ज़्यादा बॉर्डर डिस्प्यूट देखने को मिल जाएगा। और जो भी इंटरनेशनल uh, है ना लाइन, तो वो इंडिया और चाइना के बीच में नहीं है। ठीक है, सो इसके वजह से ज़्यादा डिस्प्यूट देखने को मिल जाता है। ठीक है, सो होप गाइज आपको वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा, और कमेंट सेक्शन में कर, कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। ठीक है, thank you and have a nice day for watching my video. Tata, bye bye.